भाई कैसे हो आप सभी? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे, जबरदस्त होंगे, मस्त होंगे। एंड इस आईपीएल के अंदर आपकी विनिंग भी बहुत शानदार तरीके से चल रही होगी। इस वीडियो के अंदर हम जो match Delhi Capitals versus Kolkata Knight Riders के बीच में रहने वाला है, इसे डिस्कस करने के लिए आए हैं। एंड ये जो मैच है, मैच नंबर 16 रहने वाला है। एंड जैसा कि आपको पता है, ये मैच विशाखापट्टनम के ऊपर रहेगा। एंड इस वीडियो के अंदर इस मैच से रिलेटेड आपको पूरा इन्फॉर्मेशन हमेशा की तरह मिलने वाला है। इस आईपीएल के अंदर हमने अभी तक बहुत अच्छे खासे विनिंग किया। विनिंग में I hope आप भी बहुत शानदार तरीके से पार्टिसिपेट करके आपने भी बहुत अच्छा प्रॉफिट बनाया होगा। मैच नंबर 16 है एंड इस वीडियो के अंदर हम इसको पूरा डिटेल में एनालाइज करेंगे। जो वेन्यू है विशाखापट्टनम का, इसको जानेंगे एंड समझेंगे, सीखेंगे, हर पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे जो हमें बेहतर रैंक्स लाने एंड अच्छी विनिंग कराने में मदद करेगा। आखिर दिल्ली का पावर क्या है, आखिर दिल्ली के साइड से हमें कौन प्लेयर्स को रखना चाहिए, क्योंकि ये जो वेन्यू है ना विशाखापट्टनम का, ये दोस्तों दिल्ली का सेकेंड होम वेन्यू है। एंड कोलकाता जो आखिरी मैच के अंदर आरसीबी को हरा कर आ रही है, जहां पर विराट का स्टेटमेंट भी था कि ये वेन्यू स्लो है, फिर भी इन्होंने 15 ओवर में ही 180 जैसे टारगेट को चेस कर लिया। तो इस वीडियो के अंदर pitch report, player stats, small league plus grand league की टिप्स एंड ट्रिक्स एंड साथ ही साथ captain and vice captain choice, हर वे चीजें मैं आपको दूंगा जो आपको बेहतर रैंक लाना हो, तगड़ी विनिंग करना हो, हर चीज में मदद करेगा। तो बस मैं एक ही बात बोलूंगा, इस वीडियो को आप पूरा देखना। अगर आपने एक सेकंड में इस वीडियो को मिस नहीं किया, इसकी तो गारंटी मैं दे सकता हूं, जिस तरीके से मैंने 400 प्लस ग्रैंड लीग विन किया, आप भी विन करके जाओगे। क्योंकि इस वीडियो के अंदर हम पूरी तरीके से डीप एनालिसिस करेंगे इस मैच का एंड एक बेस्ट एलिमेंट बनाने की कोशिश करेंगे जो हमें अच्छी विनिंग कराने एंड बेहतर रैंक्स लाने में मदद करेगी। लेकिन हाँ, एक चीज मैं आपको बताना चाहता हूँ वीडियो स्टार्ट करने से पहले कि देखो भाइयों, सब लोग फाइनल अपडेट्स के लिए टेलीग्राम को याद से ज्वाइन कर रहे हैं। यहाँ पर मैं आखिरी मिनट के फाइनल अपडेट एंड साथ ही साथ अपनी फाइनल टीम प्रोवाइड कराता हूँ, क्योंकि आखिरी मिनट अगर कोई भी प्लेयर्स लाइनअप में नहीं रहता है, उन्हें अपडेट करके जो मैं फाइनल टीम होता है टेलीग्राम पर देता हूँ। कर रहे हो तो आप लिंक का इस्तेमाल करें जिससे आप ओरिजिनल एंड ऑफिशियल चैनल से जुड़ सकते हो, क्योंकि बहुत सारे फेक चैनल्स आपको मेरे नाम पर देखने के लिए मिल जाएंगे, मेरे नाम से आपसे ठगी कर सकते हैं। मैं वीडियो शुरू करूं उससे पहले ही आपको कुछ और इंपॉर्टेंट चीज बताना चाहता हूं। देखो दोस्तों, जब तक हमें पता ही नहीं चलेगा कौन सी टीम का पावर क्या है, कौन सी टीम का वीकनेस क्या है, तो हम अपने टीम में प्लेयर्स को पिक कैसे करेंगे। सबसे पहले आप लोग जान रहे हो कि ये जो मैच है विशाखापट्टनम के ऊपर रहेगा एंड इसी वेन्यू के ऊपर आखिरी मैच के अंदर दिल्ली एंड सीएसके ने खेला था। मैच को सीएसके ने बैटिंग फर्स्ट करते हुए गवा दिया था। अब दिल्ली का home ground second home ground माना जाता है, तो हाई चांस यहाँ पर जो क्राउड है वे दिल्ली के प्लेयर्स को चीयर अप करेगी, मोटिव बढ़ाने की कोशिश करेगी। और जो कोलकाता की टीम है, सपोर्टर्स तो कम होंगे, लेकिन इनके पास जो प्लेयर्स है इतने खतरनाक है कि हो सके पिन ड्रॉप साइलेंस भी कहीं देखने के लिए ना मिल जाए। लेकिन ये आईपीएल है, विन कोई भी टीम करे, अपने को तो एक बेहतर कॉम्बिनेशन बनाकर फैंटेसी के अंदर अच्छा प्रॉफिट बनाना है। अब पॉइंट नंबर 2 सबसे ध्यान रखना कि देखो दोस्तों, टीम का स्ट्रेंथ क्या है।
दिल्ली के पास बहुत ऐसे प्लेयर्स हैं जो टी ट्वेंटी में बहुत नाम कमा चुके हैं, जिसमें पहला प्लेयर दोस्तों वार्नर का मैं नाम लेना चाहता हूं, दूसरा प्लेयर पृथ्वी शॉ, तीसरा प्लेयर इनके कैप्टन साहब एंड चौथा प्लेयर मिच मार्श हैं। कोलकाता के साइड से इनफाइनाइट प्लेयर हैं जो टी ट्वेंटी के अंदर नाम कमा चुके हैं। उसमें मिचेल स्टार्क हो, आंद्रे रसल हो, सुनील नारायण हो, इनके कैप्टन श्रेयस अय्यर हो, इनके ओपनर फिल साल्ट हो, मतलब ऊपर से नीचे एकदम ऐसी टीम दिखाई देती है जो परफेक्ट। दिल्ली का स्ट्रगल अगेंस्ट द स्पिन है। कोलकाता का जो प्लेइंग इलेवन है उसमें आपको तीन से चार तगड़े स्पिनर्स दिखाई देंगे, जिसमें तीन तो कंफर्म है। एक तो दिल्ली की टीम ऑलरेडी बैकफुट पर आ जाती है क्योंकि इनका स्ट्रगल अगेंस्ट द स्पिन है एंड कोलकाता ऑलरेडी तीन से चार बड़े स्पिनर्स को अपनी टीम में होल्ड करके रखी है। भले ही विशाखापट्टनम हो या भले ही दिल्ली का होम ग्राउंड हो, हमें अपनी टीम के अंदर बैटिंग फर्स्ट करे या सेकंड करे, हमें ज्यादा से ज्यादा कोलकाता के टीम को फेवर करना चाहिए, जो हमें इस मैच में इनके प्लेयर्स अच्छा विन कराने में मदद करेंगे। क्योंकि बात ऐसा है क्योंकि भले ही दिल्ली के पास बहुत ऐसे प्लेयर्स हैं जो टी ट्वेंटी में नाम कमाए हैं बैटिंग से, सबसे इंपॉर्टेंट ज्यादातर प्लेयर्स आउट ऑफ फॉर्म है। तो अपना सबसे इंपॉर्टेंट काम क्या है कि हमें जो टीम है वह कोलकाता के फेवर में बनाना है, कोलकाता के साइड से इंपॉर्टेंट प्लेयर्स को रखना है। टॉस के हिसाब से दिल्ली के साइड से कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर्स को अपने टीम में हमें जगह देना है। अब थोड़ा बहुत आप एक बार इन पिच रिपोर्ट को पढ़ लो जो मैंने आपको यहाँ पर दिखाया है, उसके बाद आपको बहुत सारी चीजें समझ में आ जाएंगी। मैंने क्या देखा था मैं आपको वो बताता हूँ। देखो दोस्तों, ये जो वेन्यू है ना स्पिनर्स के लिए मदद करता है, लेकिन ऐसा नहीं कि बहुत ज्यादा मदद करेगा। जो बाउंड्री है बहुत बड़ी नहीं है, थोड़ी छोटी है, तो प्लेयर्स आराम से क्लीन हिटिंग करते हुए आपको दिखाई देते हैं। ठीक मैचेस के अंदर यहाँ पर रन्स नहीं बनता है, लेकिन बड़े जो मैचेस होते हैं रन्स बरसता है। कटर बॉलर्स यहाँ पर तगड़ा करके देते हैं। एंड लास्ट मैच में जो आप देखो मुकेश कुमार ने दो तीन विकेट निकाला था, कटर बॉल पर ही निकाल कर दिए थे। सेकंड इनिंग के अंदर आपको थोड़ा बहुत स्विंग भी देखने के लिए मिल जाती है। आप लास्ट मैच उठाकर देखो, खलील अहमद नई बॉल से स्विंग कराकर आसानी से अपना काम करके जा चुके थे। टोटल मैचेस चौदह खेले गए, जिसमें सात बार उस टीम ने विन किया जो बैट फर्स्ट किया, सात बार उस टीम ने विन किया जो कि चेस करना पसंद किया। लेकिन अगर मैं आपको एक फैक्ट बताऊं तो आखिरी जो आठ मैच हुए हैं उसमें सिर्फ दो बार ही भाई बैटिंग फर्स्ट करने टीम ने विन किया है एंड छह बार जो टीम चेस की है उसने विन किया दोस्तों। तो ये चीज और देखोगे एक नजर में टीम्स को मजबूर करेगी कि आप टॉस विन करो, आप चेस करना पसंद करो। इसमें डीसी की टीम ने बैट फर्स्ट करना इलेक्ट किया था, बैट फर्स्ट करके वो दोस्तों चेन्नई को हरा चुकी थी। फिर यही रहेगा कि कोलकाता हाई चांस चेस ही करे, लेकिन अगर कोलकाता दोस्तों यहाँ पर बैट फर्स्ट भी करती है तो भी हम फेवर करके चलेंगे। उस केस में थोड़ा बहुत हमें और भी भाई ट्रम्प्स कार्ड मिलते हुए दिखाई देंगे। एवरेज यहाँ पर छह बार स्कोर दिखाई देगा आपको, डेढ़ सौ से वन सिक्सटी नाइन के बीच में टू बार, वन सेवेंटी से वन एटी नाइन के बीच में थ्री बार एंड अबव टू हंड्रेड आपको थ्री बार दिखाई देगा, जिसमें कुछ दिन पहले ही ऑस्ट्रेलिया वर्सेस इंडिया का मैच हुआ था, जहां पर दोस्तों ऑस्ट्रेलिया ने 200 से ज्यादा रन स्कोर भी किया था। रिंकू सिंह की एक इनिंग ने उसको मतलब विन करा दिया, ठीक है। उस मैच को 200 प्लस बना था, फिर भी चेस हो गया। आईपीएल के मैचेस यहाँ पर ज्यादा हुए नहीं, ठीक है, क्योंकि 2019 के बाद फाइनली पांच साल बाद 2024 में फिर से आईपीएल के मैच हमें दिखाई दिया, जहां पर DC vs सीएसके के बीच में मैच हुआ और सीएसके की छोटी मोटी गलतियां इन्हें लॉस की तरफ ढकेल दी, अदरवाइज सीएसके इस मैच को विन कर जाती। बट उससे पहले जो आप मैचेस देखोगे ज्यादातर उसी टीम ने विन किया है जो कि चेस किया है। भी थोड़ा बहुत आपको रोल में रहते हुए दिखाई देंगे। ओवरऑल अगर मैं कंक्लूजन के बारे में बात करूं तो ऐसे प्लेयर्स जो डेथ में ओवर्स को लेकर रहेंगे, ऐसे स्पिनर जो बॉल को टर्न कराना जानते हैं वे इंपॉर्टेंट रहेंगे। जो प्लेयर्स थोड़ा हवा देते हैं वे यहाँ पर पिट सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बैट्समैन आपके टीम में ज्यादातर रहने चाहिए जिनके पास अपॉर्चुनिटी एग्जिस्ट करेगी, तो ऐसे ही आपको कॉम्बिनेशन बनाना है। अब हम आगे playing 11 and player stats के ऊपर डिस्कस करेंगे, जो दोस्तों जिसकी मदद से हम और भी अपनी बेस्ट 11 बनाने की कोशिश करेंगे, जिससे हम तगड़ी रैंक लेकर आ सके। तो वीडियो में बने रहना एंड इन पार्ट्स को आप देखना जरूर देखना। इन पार्ट्स को जो अब आगे आने वाली है उन्हें गलती से भी मिस मत करना। वीडियो के ऊपर हजार लाइक का टारगेट है तो कंप्लीट जरूर से करा देना। तो देखोगे 31 मैच हुआ, 15 बार दिल्ली ने विन किया एंड 16 बार कोलकाता ने विन किया। एंड फॉर्म देखोगे जो बहुत इंपॉर्टेंट है तो दोस्तों कोलकाता आखिरी मैच भी विन करके आ रही है one sided, and first match जो इन्होंने विन किया था अगेंस्ट द एसआरएच, थोड़ा सा मैच बहुत रोमांचक हो गया था। लास्ट में हर्षित राणा के ओवर्स ने विन करा दिया। दिल्ली अपने आखिरी मैच को विन की, उससे पहले दोनों मैचेस को इन्होंने गंवाया था। आखिरी मैच इसलिए भी विन की, इनके कैप्टन ऋषभ पंत बहुत अच्छा खेलते हुए दिखाई दिए। प्लेइंग इलेवन के बारे में बात करें तो David Warner and Prithvi Shaw opening करते हुए दिखाई दिए। एंड पृथ्वी शॉ का फिटनेस अच्छा नहीं होने की वजह से बेसिकली इन्हें सब्स्टिट्यूट प्लेयर के रूप में खिलाया गया। पैक्ट प्लेयर इन भाई पृथ्वी शॉ के जगह पर रासिक सलाम आपको आते हुए दिखाई। लास्ट मैच फर्स्ट डाउन ही अपने आप को ऋषभ पंत ने प्रमोट किया था। उसका सिर्फ और सिर्फ एक रीजन था, चेन्नई के पास ऑफ स्पिनर का ना होना, और उसका फायदा आकर ऋषभ पंत ने अच्छे खासे उठाया, क्योंकि ऑफिशियल लाइनअप के अंदर मिच मार्श आपको तीसरे नंबर पर मेंशन थे। हाई चांस इस मैच में भी मिच मार्श आपको तीसरे नंबर पर दिखाई दे, चौथे नंबर पर ऋषभ पंत, पांचवें नंबर पर आपको ट्रिस्टन स्टब्स, छठे नंबर पर अभिषेक पोरल, सातवें पर आपको अक्षर पटेल, फिर मुकेश कुमार, एनरिक नोकिया, खलील अहमद एंड ईशांत शर्मा। यहाँ पर अगर इनके पास देखोगे तो पांच मेन बॉलर्स है एंड ये भी प्लेयर मेन बॉलर के ही रूप में आता है। मतलब टीम बेसिकली छह बॉलिंग ऑप्शंस को लेकर उतरती है। Bowling options Mitchell Marsh and आठवां बॉलिंग ऑप्शन ट्रिस्टन स्टब्स हो जाते हैं, क्योंकि ट्रिस्टन स्टब्स सारे डोमेस्टिक मैचेस के अंदर part time right arm off spin bowling करते हुए भी दिखाई देते हैं। इस मैच के अंदर अगर एक प्लेयर का मैं नाम लेता हूं ललित यादव, अगर वे बंदा नहीं खेलता है तो ध्यान रखना ट्रिस्टन स्टब्स आपके लिए एक बहुत बड़े ट्रम्प कार्ड, मतलब भयंकर वाले ट्रम्प कार्ड बनने वाले हैं। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं वो मैं आपको आगे बताऊंगा, क्योंकि मैंने पहले ही क्लियर कर दिया कि ट्रिस्टन स्टब्स जो है वे दोस्तों right hander batsman, wicket keeper और साथ ही साथ एक बेहतरीन right arm off spinner bowler भी आपके लिए एक बहुत बड़े ट्रम्प कार्ड बनेंगे, क्योंकि ट्रिस्टन स्टब्स आपके एक right hander batsman, right arm off spinner bowler and एक विकेट कीपर का भी काम करते हैं। तो अगर ललित यादव नहीं खेलते हैं तो इनका कद काठी बहुत ज्यादा बढ़ने वाला है ऐसा क्यों, वे आपको आगे पता चलेगा। लास्ट मैच के अंदर खलील पहला, तीसरा एंड पांचवा ओवर लेकर आए, शांत दूसरा एंड चौथा ओवर लेकर आए, उसके बाद एनरिक नॉर्किया ने छठा ओवर लेकर आए एंड दो ओवर दोस्तों एनरिक नॉर्किया डेथ के अंदर लेकर आए, दो ओवर डेथ के अंदर एंड एक ओवर खलील डेथ के अंदर लेकर आए। एंड हमेशा यही होता है, खलील नई बॉल से बॉलिंग कराते हैं and Mukesh and Anrich Nortje death में ओवर डालते हुए दिखाई देते हैं। अब दूसरी साइड में लाइनअप में बात करूं तो आपको Phil Salt Sunil Narine opening करते हुए दिखाई देंगे, फिर आएंगे वेंकटेश अय्यर, फिर श्रेयस अय्यर, फिर रिंकू सिंह, उसके बाद दोस्तों आपको रमन सिंह एंड इन्हीं के जगह पर ट्वेल्थ प्लेयर के रूप में काम करते हैं दोस्तों we Chakravarthy, Russell the muscle, Angkrish Raghuvanshi जो हाई चांस टॉप ऑर्डर में ही खेले लेकिन लास्ट मैच बैटिंग का चांस नहीं मिला, अनुकुल रॉय, उसके बाद Mitch Marsh and Harshit Rana. Start के ओवर्स आपको मिचेल स्टार्क एंड आपको हर्षित राणा डालते हुए दिखाई दिए एंड डेथ में भी आपको मिचेल स्टार्क डालते हुए दिखाई दिए। डेथ में सबसे इंपॉर्टेंट अंद्रे रसल डेथ में ओवर्स को ज्वाइन करते हुए दिखाई दिए एंड हर्षित राणा एक ओवर डेथ के अंदर भी कराए। पांचवा ओवर डालते हुए दिखाई दिए थे एंड छठा ओवर सुनील नारायण ओवर मतलब डालते हुए दिखाई दिए थे। तो स्टार्ट में ये सभी प्लेयर्स रहे एंड डेथ में ये सभी प्लेयर्स रहे, आप देख लो। अब जो हम पार्ट के ऊपर बढ़ने वाले हैं वे आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है कि हम आप सबसे पहले अपना एक फैंटेसी जिस application पर खेलते हुए ओपन कर सकते हो एंड इस video को भी आप या तो टीवी पर लगाकर देख सकते हो या तो फोन में भी देखते रहो एंड FANTASY application भी ओपन करके अपनी टीम धराधर बनाना शुरू कर सकते हो। बाकियों की तरह आपको स्टैट्स भाई वन बाई वन करके नहीं दिखाऊंगा, मैं जिस सेक्शन से जो भी मेन प्लेयर्स है उनके बारे में सीधे सीधे हम डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले आप थोड़ा सा प्लेयर बैटल जान लो, ये चीज आपको बहुत हेल्प करेगी आपके कॉम्बिनेशन बनाने में एंड तगड़े से तगड़े रैंक को लाने में। पहले सुनील नारायण आएंगे, बाईस इनिंग के अंदर दो बार आउट कर चुके हैं, चक्रवर्ती पांच इनिंग के अंदर दो बार आउट कर चुके हैं। पृथ्वी शॉ वर्सेस वरुण चक्रवर्ती एक बहुत बड़ा बैटल है, लेकिन वरुण चक्रवर्ती थोड़ा सा आउट ऑफ फॉर्म चल रहे हैं जिसकी वजह से नई बॉल से तो शायद वही ओवर्स कराएं। उसके बाद मिच मार्श वर्सेस हर्षित राणा एक बार आउट कर चुके हैं एंड स्टार्क के सामने दो बार आउट कर चुके हैं, हो चुके हैं एंड साथ ही साथ चक्रवर्ती आपको हाई चांस इनके सामने बैटल करते हुए दिखाई दिए और सुनील नारायण भी, एंड हो सके ये प्लेयर मजबूर होकर विकेट भी कहीं ना फेंक दे। तो ये चीज ध्यान रखना, ये जो आपको नाम दिखाई दे रहा है मिच मार्श का, ये बहुत बड़े रेड जोन में इस मैच के अंदर रहने वाले हैं जिसके ऊपर दुनिया बिल्कुल भी ध्यान नहीं देगी। आगे आपको दिखाई देंगे अक्षर पटेल वर्सेस वेंकटेश अय्यर, लेकिन ये तो ओवर करा नहीं रहे हैं। सुनील नारायण वर्सेस अक्षर पटेल, उसके बाद ऋषभ पंत वर्सेस अंद्रे रसल पहला बैटल, दूसरा बैटल अगेंस्ट द स्पिन आपको सुनील नारायण, तीसरा बैटल अगेंस्ट द स्पिन आपको दिखाई देंगे दोस्तों वरुण चक्रवर्ती। तो ऋषभ पंत भी एक बड़े वाले रेड जोन में रहने वाले हैं। तीसरी साइड सुनील नारायण वर्सेस खलील अहमद दो बार आउट कर चुके हैं, नॉर्किया को दो बार आउट कर चुके हैं, कुलदीप वर्सेस सुनील नारायण दो बार आउट हो चुके हैं। लेकिन लास्ट मैच कुलदीप यादव थोड़ा सा इंजर्ड थे जिसकी वजह से दोस्तों इन्हें नहीं खिलाया गया। अगर खेलते हैं तो थोड़ा सा आपको जो आगे चीजें बताऊंगा उस पर ध्यान रखना कि कुलदीप यादव भी एक बड़े वाले ट्रम्प कार्ड बन सकते हैं।
श्रेयस अय्यर वर्सेस कुलदीप यादव, यहाँ भी बैटल है। उसके बाद आंद्रे रसल वर्सेस आपको अक्षर पटेल दिखाई देंगे। नॉर्किया के सामने दो बार आउट है टी ट्वेंटी के अंदर। रिंकू सिंह वर्सेस अक्षर पटेल एक इनिंग के अंदर एक बार आउट कर चुके हैं। सीधे हम प्लेयर स्टैट्स की तरफ बात करें तो कौन से सेक्शन से कौन से प्लेयर्स हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो सबसे पहले आते हैं ऋषभ पंत, 51, 28, 18, 10, 15, 11, 6, 6, 3। आफ्टर आ टाइम क्रिकेट के अंदर बैक कर रहे हैं। इंजरी होने की, इतना बड़ा इंजरी होने के बाद कि अपने मौत से जूझ कर दोस्तों फाइनली क्रिकेट के अंदर बैक कर रहे हैं। अपने फॉर्म को ये स्टिल तलाश कर रहे हैं अपने फॉर्म का। आप ये मत देखो कि 28 ठोके, ये मत देखो 51 ठोके, क्योंकि ये जो 51 था मैक्सिमम बॉल स्लॉट के अंदर था, पहला प्रायोरिटी। एंड दूसरा चीज दोस्तों, ये राइट आर्म ऑफ स्पिनर नहीं था, जडेजा इनके सामने बॉलिंग कराए जिसको इन्होंने आड़े तिरछे लिया। 28 की जो इनिंग थी उसमें भी बहुत ज्यादा स्ट्रगल कर रहे थे, बॉल बैट पर इनके आ नहीं रहा था। तो एक सबसे बड़ा रिस्क आप अपनी टीम में ऋषभ पंत पर रखना, एंड ये काम आपको करना ही करना है जब दिल्ली की टीम चेस करना पसंद करे। तो खुद चाहता हूं कि दिल्ली की टीम चेस ही करे, जिसकी वजह से हम इस मैच में बेहतर इन्वेस्टमेंट करके इस मैच को जैकपॉट बना दें। 88% वाले सिलेक्शन ऋषभ पंत पर कोई भी रिस्क लेने का हिम्मत नहीं करेगा, क्योंकि किसी ने मैच नहीं देखा, सबने इनकी आखिरी इनिंग्स देखी, इनका फॉर्म को नहीं देखा। जबकि आज बैटल होगा सुनील नारायण से, बैटल होगा वरुण चक्रवर्ती से, जो इन्हें परेशान करेंगे, और जब करेंगे तो बेसिकली ये विकेट फेंक सकते हैं। तो आप अपनी टीम से रिस्क ले सकते हो, ये काम जरूर आप करें जब दिल्ली की टीम चेस करना पसंद करे। दूसरा ऑप्शन फिल साल्ट स्टार्ट बहुत अच्छे लेते हैं, देखोगे ज्यादातर आपको डबल फिगर्स में स्कोर किए। दिल्ली की जो बॉलिंग है, अगर मैं खलील अहमद को छोड़ दूं जो बहुत अच्छे टप्पे से बॉलिंग करा रहे हैं, तो बाकी सब players hit and miss type वाले सिचुएशंस में हैं। तो आप अपने टीम में जरूर से फिल साल्ट को पिक करो अगर आप अपने टीम से ऋषभ पंत को अवॉइड कर रहे हो। फिल साल्ट दोनों केसेस में हम रख सकते हैं। ये बंदा मैक्सिमम टाइम ड्रीम टीम में आते हुए दिखाई देगा। वहीं पर ऋषभ पंत, जैसा कि मैंने आपको बताया कि आपको अवॉइड करना है चेस में, बैटिंग फर्स्ट हो रख लेना, इनिंग को चलाकर आपको पॉइंट दे सकते हैं, अपने को पॉइंट से ही मतलब है। लेकिन वहीं पर चेस हो तो हाई चांस रहेगा कि फ्लॉप हो जाए। अब बढ़ो दोस्तों सीधे बैटिंग सेक्शन। तो the way Warner playing literally great. Sunil Narine के सामने भी बहुत ज्यादा स्ट्रगल नहीं है, क्योंकि 22 इनिंग के अंदर भाई सिर्फ दो बार विकेट फेंका है, कहां से हम स्ट्रगल काउंट करें। जिस हिसाब से खेल रहे हैं, खेल कम रहे हैं, ओपोनेंट्स को पेल बहुत ज्यादा रहे हैं। ये 49, 29, 52 बहुत खतरनाक है, एंड 50 का एवरेज विशाखापट्टनम के ऊपर रखना और भी ज्यादा खतरनाक बना देती है। दूसरा नाम है पृथ्वी शॉ का, फॉर्म का तलाश कर रहे हैं एंड फाइनली आखिरी तीन मैच से भाई फॉर्म में आ चुके हैं। 125 की इनिंग, 244 की इनिंग, ये 43 की इनिंग, तीनों खतरनाक रहा। जो हम पृथ्वी शॉ को देखते थे जो आते आते धड़ाधड़ रन बना रहा है, हर बॉल को मारने की कोशिश कर रहा है, तो अब खुद को भी वक्त देना सीख चुका है। तो हमें अपने टीम में रखना पड़ेगा। आप बहुत केसेस में इन्हें अपने टीम में ट्राई करके चल सकते हो, क्योंकि ये 125 बहुत शानदार थे। ये भाई इंग्लैंड के अंदर जाकर ये धुआंधार इनिंग्स को खेल कर आ रहे हैं। फॉर्म अच्छा है और भाई जब तक स्पिनर ना आए पावर प्ले का फायदा उठाकर 30 रन तो आसानी से ठोकने ही इस मैच में चाहिए।
अब बात आती है ट्रिस्टन स्टब्स की, जिसके ऊपर लिटरली कोई ध्यान नहीं देगा। वीडियो के स्टार्ट में आपसे क्या बोला था कि ये बंदा राइट आर्म ऑफ स्पिनर है। अब कोलकाता के पास बहुत सारे लेफ्टी बैट्समैन हैं, ठीक है, तो इसका फायदा ये हो सकता है कि स्टब्स पार्ट टाइम आकर ओवर्स करे लेफ्टियों के सामने, ठीक है, क्योंकि विकेट कीपिंग कर नहीं रहे, प्लस क्लीन हिटिंग बैटिंग करना भी जानते हैं। बहुत स्ट्रगल अगेंस्ट द स्पिन है, लेकिन अगर ललित यादव नहीं खेलते हैं तो Stubbs one of the biggest trump card, क्योंकि मात्र 10% सिलेक्शन होना इस मैच में अगर ये चल गए तो आपको तगड़ा करके देंगे, बॉलिंग से भी अपॉर्चुनिटी मिलने की चांसेस रहेगा। कोलकाता के पास बहुत सारे लेफ्टी है, तो in few cases you can drop Prithvi Shaw and pick Tristan Stubbs in your team. Venkatesh Iyer हमारे पहले पिक रहेंगे, ठीक है, क्योंकि 57, 27, 71 ये जो इनिंग थी इसमें एक्सपेक्टेशन था कि फ्लॉप होंगे एंड हुए भी, क्योंकि सनराइजर के सामने मैच था। इस मैच में फिर से एक्सपेक्टेशन रहेगा कि अच्छा स्कोर करके दे, लेकिन हाँ ये 50 की इनिंग प्यारी बहुत थी, लेकिन इसमें वेंकटेश की बेचैनी आपको दिखाई दी। तो अगर कोलकाता की टीम बैटिंग फर्स्ट करे against one of the biggest trump card आपके लिए बन सकते हैं, लेकिन कोलकाता की टीम चेस करे you can take big risk on Venkatesh Iyer. Reason simple सा है कि कोई लोगों ने 50 देखा, लेकिन मैंने क्या देखा दोस्तों कि ये बंदा बेचैन था बॉल को मारने के लिए, तो ये चीज आपको कोई नहीं बताएगा, तो आप रिस्क चाहो तो ले सकते हो। अय्यर इंपॉर्टेंट रहना चाहिए। कोलकाता के पास भी ऐसे कोई बॉलर नहीं है जो बहुत ज़्यादा बाउंस डाले, एक एनरिक नॉर्किया है लेकिन वे थोड़ा सा आउट ऑफ फॉर्म है, बाकी प्लेयर्स को ही अच्छे से खेल सकते हैं। ऑन द वेन्यू 22 का एवरेज है, हम अपनी टीम में कंसीड कर सकते हैं। बात आई रिंकू सिंह की, तो अगर आपको रखना भी होगा तो बैटिंग फर्स्ट में रखना, एंड अगर आप चाहो तो वेंकटेश को ऊपर ट्राई कर सकते हो, लेकिन रिंकू है संकटमोचन। अगर ये बड़ी बड़ी आप इनिंग्स इनके उठाकर देखोगे तो ये तभी आया जब टीम को जरूरत रहा, ये तब नहीं आया जब टीम ऑलरेडी फ्लो में खेल रही है। तो ये तभी मारेंगे जब टीम के टॉप ऑर्डर कोलैप्स करेंगे एंड इन्हें अच्छा खासा बॉल खेलने का मौका मिल जाए, लाइक रियान पराग। चांसेस भी कम है कि कोई पांचवें छठे नंबर पर खेलते हुए आपको बेसिकली दिखाई देते हैं, तो ये भी चीज है। अंगकृष रघुवंशी ग्रैंडली की कुछ टीम्स में ट्राई कर लेना, लेट्स सी देखते हैं किस नंबर पर खेलते हैं। अगर टॉप ऑर्डर में रहते हैं तो थोड़ा ध्यान देने लायक है। ऑलराउंडर सेक्शन, ऑलराउंडर सेक्शन ये सुनील नारायण एंड ये आंद्रे रसल, इनके ऊपर डिस्कस करना टाइम का बर्बादी हो जाएगा, क्योंकि रसल द मसल ओवर्स को दिथ में लेकर आ रहा है। सबसे पहला काम हार्ड हिटिंग बैटिंग करना जानता है एंड कोलकाता जिस तरीके से इन्हें यूज करती है वर्ल्ड में कोई भी टीम इन्हें यूज नहीं करती है, तो हमारे पहले ऑप्शन है। एंड अगर कोलकाता की टीम बैटिंग फर्स्ट करे तो कैप के लिए भी पहले ऑप्शन बन जाएंगे, पर लिटरली दुनिया इस चीज को नोटिस नहीं करेगी। एंड आप कोलकाता फिर से सुन लो, अगर बैटिंग फर्स्ट करे तो कैप्टन आप बेसिकली आंद्रे रसेल को बना सकते हो, वाइस कैप्टन आप अपने टीम के अंदर सुनील नारायण को बनाकर चल सकते हो। KKR के कोच कौन है भैया? गौतम गंभीर। एंड गौतम गंभीर के अंडर जब भी नारायण रहे हैं तो इन्हें पूरा मौका दिया गया, ओपनिंग बैटिंग प्लस चार ओवर की बॉलिंग भी दिया गया। बिल्कुल भी नजरअंदाज नहीं करेंगे। Narine and Russell one of the best option for cap and VC रहेगा। अगर कोलकाता की टीम बैटिंग फर्स्ट करती है तो कैप्टन आपको नारायण को बनाना है एंड वाइस कैप्टन आपको अपनी टीम में बेसिकली सुनील नारायण को बनाकर चलना है अगर आपको अच्छा विन करना है तो। चांसेस किंग वाला सिचुएशन है, अंकुर को क्या पता टीम ज्यादा ओवर्स देना पसंद ना करे। तो पहले आते हैं Mitch Marsh. You can take big risk on Mitch Marsh. मेरे लिए एक बहुत बड़ा पनौती है भाई, मैं जब ड्रॉप करूंगा ना ऐसा परफॉर्मेंस करता है ना कि मेरे लग जाते हैं। लेकिन मैं लॉजिकली इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि सामने मैं ऑलरेडी बहुत सारे अच्छे स्पिनर्स हैं। तो अगर थोड़ा मिच मार्श को डॉट कराएं और दिल्ली चेस करे तो मिच मार्श मारने के चक्कर में विकेट फेंक सकता है। एंड पृथ्वी के आने की वजह से मिच मार्श का बैटिंग ऑर्डर भी थोड़ा नीचे जा चुका है। तो अगर आप चाहो तो अवॉइड भी कर सकते हो, नहीं तो एक नज़र से सेफ रहने के लिए हम पिक भी करके चल सकते हैं क्योंकि बहुत सारे लोगों के कैप एंड वीसी भी मिच मार्श रहेंगे। पटेल का ऑन the venue भी रिकॉर्ड ठीक ठाक है, बहुत ज़्यादा ऐसा नहीं है कि खतरनाक है, लेकिन ठीक ठाक है। एक एक्सपेक्टेशन ये भी है कि सामने बहुत सारे लेफ्टी हैं तो जब अक्षर पटेल आए तो इन्हें टीम डायरेक्टली टारगेट करने का देखे, और जब टारगेट करने की देखेगी तो इन्हें बेसिकली विकेट मिल सकता है। कैचिंग पोजीशन में फील्डिंग कैच, फील्डर्स कैच ले सकते हैं। बॉलिंग सेक्शन डिस्कस करते हैं तो बॉलिंग सेक्शन दोस्तों हर्षित राणा बहुत ही खतरनाक फॉर्म से गुजर रहा है। दो विकेट, दो विकेट, तीन विकेट, पांच विकेट, तीन विकेट, दो विकेट, इस तरीके से इनका फॉर्म है। आखिरी दो मैचेस के अंदर भाई ने चार विकेट निकाल कर दिया। इसे देखिए तो हम पिक कर सकते हैं, लेकिन ये काम हम बहुत ज़्यादा करेंगे जब यहाँ पर कोलकाता की टीम बॉलिंग फर्स्ट करेगी तो हम अपने टीम में हर्षित राणा एंड मिचेल स्टार्क दोनों को रखेंगे। लेकिन वहीं पर कोलकाता की टीम बैटिंग फर्स्ट कर रही है तो on that case Mitchell Starc दोनों केस में इंपॉर्टेंट रहना चाहिए, भले ही चूना लगा चुके हैं पच्चीस का, ठीक है, लेकिन I hope इस मैच में रिकवरी करे इतना ज्यादा ट्रोल होने के। करो वरुण चक्रवर्ती की तो फॉर्म बहुत ज्यादा शानदार इनका है compare to Harshit Rana. And चार ओवर की बॉलिंग कराएंगे। जो दिल्ली की टीम है स्पिनर्स के सामने ऑलरेडी फंसती है, तो नौ परसेंट वाले वरुण चक्रवर्ती ओवर हर्षित राणा एक बड़े वाले ट्रम्प कार्ड आपके लिए बनेंगे। अपने टीम में कंसीड करके चल सकते हो जिसके ऊपर लिटरली कोई भी ध्यान नहीं दे रहा है। सेक्शन नॉर्किया का परफॉर्मेंस कुछ भी हो, pick Anrich Nortje in your team. बड़े प्लेयर्स बड़े मैचेस में रोल में आएंगे, कब तक आउट ऑफ फॉर्म रहेंगे, लेकिन कुछ ज्यादा ही आउट ऑफ फॉर्म है देखोगे तो zero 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 zero, सात मैच में सिर्फ दो ही बार इन्हें विकेट मिला है। पर दो बार डेथ के अंदर लेकर आना, अच्छा पेस होना, ये चीज नॉर्किया को फिर से अच्छा बॉलर बनाती है जिसके एक्सपेक्टेशन रहेगा कि विकेट निकाल कर दे। खलील को आप चाहो तो पिक कर सकते हैं, ये बोल रहा हूँ क्योंकि ज्यादा से ज्यादा ओवर्स नहीं बॉल से ही लेकर आएंगे, लेकिन मुकेश लास्ट मैच में ऑन the venue तीन बड़े विकेट निकाल कर दिए दिए तो इस मैच में चार ओवर की बॉलिंग कराएंगे एंड ओवर्स को प्रॉपर डेथ के अंदर लेकर आ रहे हैं। एंड एनरिक नॉर्किया दिल्ली की टीम बॉलिंग फर्स्ट करे बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बनेंगे। अगर यहाँ पर कुलदीप यादव खेलते हैं तो हम अपने टीम में कुलदीप यादव को डायरेक्ट पिक करके चल सकते हैं, ओवर मुकेश या ओवर एनरिक नॉर्किया दोनों में से किसी एक को। एंड कुलदीप यादव एक तगड़ा इंपैक्ट डालेंगे एंड एक secret option for cap and VC Kuldeep Yadav भी बनेंगे। और फाइनल टीम अपडेट के लिए टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना। जय हिंद भाइयों।